नमस्कार, मैं हूं शिवशंकर पांडे और आप देख रहे हैं SSP News की नई पहल पंचायत यात्रा। और इस यात्रा के दौरान हम पहुंचे हैं नावाटाड़ पंचायत, जहां से लगातार दो बार मुखिया रह चुकी विणा देवी इस बार पुनः चुनावी मैदान में उतरे हैं। हम इनसे जानेंगे कि इस बार इनका मुद्दा क्या होगा।
सर्वप्रथम पंचायत वासियों को मैं प्रणाम करती हूँ प्रणाम करती हूँ। और इस मेरा चुनावी मुद्दा यह है कि कोरोना काल में दो साल काम बाधित हो जाने के कारण मैं इस बार भी चाह रही हूँ कि चुनाव जीतकर अधूरे कार्य पूरे करूँ। और बहुत से ऐसे काम हैं, सामुदायिक शौचालय है, उसको भी प्रोत्साहित किया गया है, वो भी लाएँ। और कई आवास अभी भी तो अथी अब कई प्रधानमंत्री आवास योजना है जो अभी भी ग्रामीण क्षेत्र में बचे हुए हैं, बहुत से ऐसे लोग, उनको मैं ज़रूर दिलवाऊँ।
आज तक आपने क्या क्या काम किया है जो आपको जनता वोट करे? आप बारह साल आपको जनता मौका दिया है, तब बारह साल में क्या क्या काम किया है कि जनता आपको वोट दे?
चार सौ प्रधानमंत्री आवास योजना पूर्ण हो चुका है, छः सौ का फॉर्म भी भरा चुका है और पाँच सौ वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन हो चुका है और कई सड़क, नाली, बकरी शेड, गाय शेड, बहुत ऐसे कार्य मैं कर चुकी हूँ।
जी। और इनके साथ बैठे हैं इनके पति अमरेश श्रीवास्तव और यह नौडीहा प्रखंड से सांसद प्रतिनिधि भी हैं। तो हम इनसे भी जानेंगे कि इनका इस बार चुनावी मुद्दा क्या होंगे।
जी, सभी नावाटाड़ पंचायत वासियों को मेरा प्रणाम। और मैं, मेरी पत्नी नावाटाड़ पंचायत की मुखिया विणा देवी दो दो बार जनता के आशीर्वाद से रह चुकी है और इस बार भी अपने समर्थक से और ग्रामीण मतदाताओं से भरपूर सहयोग मिल रहा है। मैं उन सभी को आभार व्यक्त करता हूँ। और आज इनके द्वारा जो कार्य किए गए पंचायत में बिल्कुल एक सराहनीय कार्य हुआ है। हर गरीब परिवार को हम लोग का उद्देश्य है कि जितने भी सरकारी योजना का लाभ उनके एक एक व्यक्ति तक पहुंचाने का प्रयास जारी है। और दूसरे चीज़ है, कृषि क्षेत्र में हम लोग किसान को काफ़ी संख्या में सिंचाई कूप निर्माण करवाया है, जिससे आज भी वह दिखने योग्य चीज़ है। साथ साथ जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना की बात हम लोग करें तो लगभग मेरे पंचायत में 400 लोगों को पूर्ण कर लिया गया है और 600 और भी वैसे परिवार हैं जिनका आवास प्लस में नाम जोड़कर उनका फॉर्म वगैरह कंप्लीट करवा लिया गया है। जैसे ही टारगेट मिलेगा हम लोग उनको लाभ देना शुरू करेंगे। उसके बाद हम लोग बाज़ार को एक मॉडल बाज़ार के रूप में इसको विकसित करना है।
और यह काम पूर्व में भी होता, लेकिन कुछ वैसे गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है ना, जिसमें कहीं कहीं हम लोग को उसका परेशानी भी झेलना पड़ता है। लेकिन इस बार जैसे कोरोना काल के कारण दो वर्षों से हम लोग है ना आ, कुछ योजना नहीं धरातल पर ला पाए थे, लेकिन इस बार हम लोग मार्केट में हाई स्ट्रीट लाइट का स्थापना करने जा रहे हैं।
जैसे आप आपका जो पंचायत है मुख्य बाजार में स्थित है, तो यहाँ पे हज़ारों की संख्या में लोग बाजार करने आते हैं, तो आपने बाजार के लिए क्या काम किया है?
हाँ, इसमें अभी हम लोग सामुदायिक शौचालय निर्माण के लिए आगे का प्रोसेस हो चुका है और इस बार मेरा पूर्ण विश्वास के साथ मैं ग्रामीण जनता को बताना चाहता हूँ कि जैसे ही हम लोग आप उन लोग का आशीर्वाद प्राप्त होगा, चुनाव जीतेंगे तो सर्वप्रथम हम लोग बाज़ार को मॉडल बाज़ार के रूप देंगे, जिसमें सामुदायिक शौचालय होगा, हाई स्मार्ट लाइट का व्यवस्था किया जा रहा है। साथ साथ हर जगह चौक चौराहे पर एक कूड़ादान का कि ताकि स्वच्छ बाज़ार मेरा दिखे। और दूसरी चीज़ है कि एक रानी पहाड़ी हम लोग का देवस्थल है, उसको हम लोग एक सौंदर्यीकरण करने जा रहे हैं।
सौंदर्यीकरण जो रानी पहाड़ी का आपने बात कहा, उसमें कुछ मुझे जानकारी मिली कुछ अवैध कब्जे भी वहाँ पे हो चुका है, तो क्या करेंगे? क्या जानकारी है आपको?
जी, ऐसा तो हम लोग के पास अभी तक किसी ग्रामीण के द्वारा कोई शिकायत प्राप्त नहीं हुआ है और जब काम होगा उसमें हम लोग देखेंगे, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होने देंगे, ना पब्लिक को दिक्कत होगा और ना हम जो योजना का प्लान वहाँ बनाए हैं उसको भी धरातल पर उतारने में कोई दिक्कत नहीं दिख रहा है।
जैसे मुखिया जी, आप आप पर जो आपके साथ जो बारह साल आपके साथ लगातार घूमे हैं, आज वो नाराज़ लगते हैं और आप अकेले आप घूम रहे हैं, जो आपके साथ बारह साल रहे हैं वो आज आपको साथ छोड़ रहे हैं, तो इसका कारण या वजह क्या है?
देखिए, ऐसा तो मेरे देखने से ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन
जो क्या पहले थे आज भी आपके साथ हैं खड़े?
हाँ, जो पहले से थे समर्थक मेरे, आज भी एकदम तहे दिल से लोग समर्थन में हैं। और राजनीतिक है, थोड़ा सा लोग गांव का चुनाव है, गांव में लोग सोचते हैं कि अपने हिसाब से हम लोग मतदान करें ना, लेकिन भरपूर सहयोग उन लोग का है, समर्थन भी है। और बहुत ऐसे सारा काम है, जैसे माननीय सांसद महोदय के प्रयास से मेरे द्वारा अभी हम लोग के नौडीहा बाजार मुख्य नदी में छठ घाट निर्माण के लिए योजना की स्वीकृति दे दी गई है, बल्कि वह निर्माणाधीन है, कार्य भी शुरू उसमें हो रहा है। साथ साथ हमारे एक धोबनी टोला है, उसमें भी सांसद महोदय ने सांसद निधि का राशि दिए हैं, जो पीसीसी पथ अति आवश्यक था, जो वैसे गांव को हम लोग चुन चुन कर काम कर रहे हैं। और भी अनेकों ग्राम पंचायत से हम लोग सड़क और नाली का निर्माण करवाए हैं, जो कि और जो
मुखिया फंड से आप कितना काम करवाएं, कितना सड़क नली बनवाए हैं?
हाँ, उसमें तो अनेकों काम करवाए। इस वित्तीय वर्ष में अगर हम लोग पाँच वर्षों में चले तो कम से कम आठ से दस सड़क का निर्माण करवा चुके हैं, चार पाँच नाली का निर्माण करवा चुके हैं और जो बचे हुए हैं, जैसे अभी मार्केट में नाली का अति आवश्यकता था।
जैसे माली नली के जो पानी है सब सड़क पे आ रहे हैं, इस पर क्या बोलेंगे?
हाँ, यह इसमें है कि जैसे अब बाज़ार परिसर में हमारे के यहाँ जो मंदिर है उस निर्माणाधीन अभी कार्य उसमें चल रहा है, इस वजह से कुछ सामग्री है वहाँ पे, इसलिए कुछ पानी जो है सड़क पे आ जा रहा है। लेकिन नव निर्माण नाली का निर्माण हम लोग करवाने के लिए प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान कर दी गई है और वह लगभग 500 फीट में होगा, जो एक ग्राम पंचायत मुखिया जी के द्वारा किया गया है और एक पंचायत समिति प्रमुख के द्वारा किया गया है। दो पार्ट में उस नाली को हम लोग बनाने जा रहे हैं और इससे हमारा बाज़ार बिल्कुल स्वच्छ दिखना शुरू हो जाएगा। और दूसरे चीज़ है कि अभी झारखंड सरकार के आदेश से जैसे ग्रामीण क्षेत्र में भी विद्यालय वगैरह में शादी विवाह ठहराया जाता था, लेकिन सरकार का वैसा कुछ गाइडलाइन आया है जिसमें थोड़ा सा हमारा ग्रामीण जनता को जो परेशानी हो रही है उसमें हम भी शामिल हैं ना। तो इसके लिए हमारा प्लान है कि हर एक गांव में, अपने नावाटांड़ पंचायत के सभी गांव में हम लोग एक एक सामुदायिक भवन का निर्माण निश्चित रूप से कराएंगे। यह मेरा प्राथमिकता होगा।
तो आपका कहना है क्या इस बार अगर आप जीतते हैं तो आप हर जगह सामुदायिक शौचालय बनाएंगे, सार्वजनिक स्थल पर बनाएंगे और सामुदायिक भवन बनाएंगे, जिससे शादी ब्याह जो भी कार्यक्रम फंक्शन होते हैं उसमें जो दिक्कत होती है नहीं होने की वजह से वो आप करेंगे। तो आपका जनता से अपील क्या होगा?
मेरा जनता से यही अपील है कि जैसे दो बार हमारे ऊपर विश्वास रखकर मतदान किए, इस बार भी उन आप उन लोग से मेरा निवेदन रहेगा कि आप पुनः पूर्व की तरह अपना एक एक मत को मेरे पक्ष में, विणा देवी के पक्ष में करें, दें कि ताकि मैं इस पंचायत को जो कार्य बचा हुआ है इसको हम विकसित पंचायत के रूप में करें।
देखिए, ये सब तो चलता आ रहा है। एक और आपसे मैंने एक कंप्लेन आती है कि आप बाज़ार के मुख्य बाज़ार के रहने वाले हैं और आपका पंचायत है मुख्य बाज़ार में, तो लोगों का कहना है कि बाज़ार को और बेहतरीन ढंग से विकसित किया जा सकता था, स्मार्ट स्मार्ट माने बाज़ार के रूप में इसको विकसित किया जा सकता था। तो वो उसमें कमी कहीं ना कहीं खलती है लोगों को, और कुछ इससे भी जानते हैं, कुछ जो यहाँ का मुख्य बाज़ार के लोग इससे भी नाराज़ कुछ हैं, तो क्या कहेंगे इस पर?
हाँ, इसमें है कि जैसे मेरा जो बाज़ार प्रांगण है वो एक घना आबादी के बीच में बसा हुआ है, जो गवर्नमेंट लैंड है। इसमें है कि सभी दुकानदार भाई लोग का सहयोग तो मेरा मिलता ही है और इसको मॉडल देने के लिए जैसे अब यहाँ पे शेड का निर्माण करवाया करवाना था, परंतु आबादी के घना आबादी के अनुसार हम लोग निर्माण नहीं करवा पा रहे हैं। लेकिन इसको एक स्वच्छ मार्केट के रूप में और मॉडल बाज़ार के रूप में इसको निर्माण जरूर हम लोग करेंगे।
तो आप देख रहे थे SSP News की नई पहल पंचायत यात्रा, और इस दौरान आपने बात किया नावाटांड़ मुखिया प्रत्याशी विणा देवी एवं उनके पति अमरेश श्रीवास्तव, जिन्होंने कहा कि अगर हम जीत कर आते हैं तो क्या-क्या विकास करेंगे, सब इन्होंने मुद्दे खुलकर रखे। और आज की पंचायत यात्रा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले दिन अगले पंचायत में। धन्यवाद।